हेलो नमस्कार, मैं निशांत फिर से लेके आया हूं आपके लिए Bihar Daroga का रणभूमि मैराथन सीरीज, जिसमें हम डील करेंगे 30 बेहतरीन Current affairs के क्वेश्चंस को। तो आज मां कात्यायनी का दिन है, छठा दिन मां कात्यायनी को, इनको प्रणाम करते हुए, इनको नमन करते हुए अपनी क्लास को हम शुरू करते हैं। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन हमारा हमारा जो पहला क्वेश्चन है, किस महिला क्रिकेटर को सितंबर 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान दिया गया? देखिए महिला प्लेयर कौन है, पहले तो समझिए क्या जो ICC player of the month है, ये होता क्या है कि आईसीसी ने, जो आईसीसी है इंटरनेशनल इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ये क्या करता है कि हर महीने, चाहे पुरुष हो चाहे महिला हो, जिन्होंने वर्ल्ड में अच्छा क्रिकेट खेला हो, चाहे वो टेस्ट क्रिकेट हो, चाहे वनडे इंटरनेशनल हो, चाहे टी ट्वेंटी हो, किसी भी फॉर्मेट में जिसने सबसे अच्छा क्रिकेट खेला है उसका रैंकिंग देता है। सिर्फ ये महीने का नहीं, ये पूरे साल भर का रैंकिंग देता है। साथ ही साथ किसी टीम का, आ, किसी बैट्समैन का, बॉलर का, सारे का ये रैंकिंग देता है। तो जो इस म, इस महीना, जो सितंबर के महीने में जो मिला है सम्मान किसी महिला क्रिकेटर को, वो मिला है चमारी अट्टावा अट्टापट्टू को। ये अट्टापट्टू को मिला है, ये पुरस्कार मिला है। तो ये जो सम्मान मिला है, ये जो ये महिला है जो, वो श्रीलंका की महिला है। दूसरा, टी ट्वेंटी क्रिकेट में ये महिला वहां की कैप्टन है और महिला के पास रिकॉर्ड जो है वो रिकॉर्ड सनथ जयसूर्या, जो रिकॉर्ड जो है वो सनथ जयसूर्या वहां के एक बड़े प्लेयर हुआ करते थे, बहुत पुराने प्लेयर हुआ करते थे, उनके पास भी ये रिकॉर्ड नहीं है जो इस महिला ने रिकॉर्ड बनाया है। तो मिलते हैं हम, ये कौन है जिन्होंने ICC player of the month जीता है। देखिए ये आपको दिख रही है चमारी अट्टापट्टू, आईसीसी September 2023 ये पुरस्कार इनको मिला है। आप देख सकते हैं ये बहुत बेहतरीन खिलाड़ी वहां की है, श्रीलंका की। इनके नाम बहुत सारा रिकॉर्ड है और इन्होंने रिकॉर्ड सनत जयसूर्या जैसे बड़े महान प्लेयर का भी रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ा है। अब आते हैं हम अगले सवाल पर। हमारा अगला सवाल है, किस किस पुरुष क्रिकेटर को सितंबर 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला? किस पुरुष प्लेयर को? तो ये मिला है हमारे भारतीय प्लेयर शुभमन गिल को। कौन है? शुभमन गिल को ये पुरस्कार मिला है। ये दूसरा, ये ये जो अवार्ड है वो किस लिए मिला है? एशिया कप में उनका बेहतरीन प्रदर्शन का, एशिया कप में बेहतरीन प्रदर्शन के लिए उनको ये पुरस्कार मिला है। दूसरा, ये सम्मान मिला है। और दूसरा, ये भारत के इकलौते प्लेयर हैं, अकेले प्लेयर जो है ये ये अकेले प्लेयर हैं जिनको ये ICC player of the month का पुरस्कार जो है एक से अधिक बार मिला है, एक से अधिक बार इनको पुरस्कार मिला है, एक से अधिक बार इनको यह पुरस्कार दिया गया है। और साथ ही साथ ओडीआई में, मतलब वनडे इंटरनेशनल में, ओडीआई में इनका जो रैंकिंग, वर्तमान रैंकिंग है, इनका रैंक है टू, और जो पहला रैंक है वो किसका है? वो है पाकिस्तान के प्लेयर बाबर आजम का। किसका है? बाबर आजम का पहला रैंकिंग है। और भारत की तरफ से पहले जो ओडीआई के लिए जो वनडे इंटरनेशनल गेम होता है उसमें इनका रैंक टू है। तो काफी उभरते हुए खिलाड़ी हैं और भविष्य में ये भारतीय कप्तान भी बनने के लायक हैं। अब देखते हैं, थोड़ा सा मिलते हैं इनसे। यह है शुभमन गिल, आप देख रहे होंगे men's player of the month September 2023। यह है शुभमन गिल जिसको आपने देखा, जिनको सितंबर 2023 का ICC player of the month का अवार्ड मिला। अब आते हैं हम अगले सवाल पर। प्रतिवर्ष 15 अक्टूबर को दुनिया भर में किस महापुरुष के जन्मदिन पर विश्व छात्र दिवस मनाया जाता है? देखिए छात्र दिवस तो हम जानते हैं छात्रों के चहेते या स्टूडेंट के सबसे ज्यादा जो पसंदीदा इनमें से जो व्यक्ति है वो है एपीजे अब्दुल कलाम, है ना, ये सबसे ज्यादा पसंदीदा है। इनके बर्थडे पर, इनका जो बनता है बर्थडे, ये ऐसे इनका जन्म जो तिथि है वो है 15 अक्टूबर 1931, इनका जन्म तिथि है। तो यूनाइटेड नेशंस ने, यूएन ने क्या किया था कि 2010 से ही 15 अक्टूबर को प्रतिवर्ष वर्ल्ड स्टूडेंट डे, जिसको विश्व छात्र दिवस मनाने की घोषणा कर दी थी। क्या कर दी थी? 15 अगस्त 2000, 15 अगस्त 2010 से ही ये घोषणा कर दी थी कि हर वर्ष 15 अगस्त को मनाया जाएगा विश्व छात्र दिवस। और इन्होंने बहुत काफी सारा बुक भी लिखा है, उसमें एक फेमस बुक है अग्नि की उड़ान। क्या है? अग्नि की उड़ान, उड़ान, इसको इंग्लिश में बोलते हैं विंग्स ऑफ फायर। फिर ये भारत के 11वें राष्ट्रपति थे, भारत के 11वें राष्ट्रपति थे। साथ ही साथ इनका जो कार्यकाल था राष्ट्रपति के रूप में 2002 से लेकर 2007 तक इनका कार्यकाल था। इनको मिसाइल मैन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इनको? इनको मिसाइल, मिसाइल मैन भी कहते हैं। और साथ ही साथ इन्होंने इसरो और डीआरडीओ में भी बहुत बेहतरीन काम किया है। कहां काम किया है? इसरो और डीआरडीओ में, डीआरडीओ में इन्होंने बेहतरीन काम किया है। तो ये सम्मान जाता है हमारे सबके चहेते, छात्रों के चहेते, पूरे भारत के, पूरी दुनिया के चहेते एपीजे अब्दुल कलाम को। दूसरा, परमाणु जो पोखरण में उन्नीस सौ अंठानवे में विस्फोट किया गया था, उनमें भी आ, उसका भी श्रेय इनको जाता है, बहुत हद तक श्रेय जाता है कि वैज्ञानिक रूप में कि काफी काम किया। दूसरा, ये एरोस्पेस साइंटिस्ट भी थे, इन्होंने बहुत सारा योगदान किया है अग्नि मिसाइल में और बहुत तरह के अलग अलग मिसाइल्स में। मिलते हैं हम इनसे, इनको कौन नहीं जानता है पूरी दुनिया में। विद्यार्थियों का ये कहते थे कि विद्यार्थियों का सबसे अच्छा गुण है वो है सवाल पूछना। विद्यार्थियों का जो स्टूडेंट्स है, सिर्फ स्टूडेंट ही मत समझिए, दुनिया में कोई भी व्यक्ति है जो सवाल पूछ सकते हैं वो बहुत बेहतर है, क्योंकि सवाल पूछना आपका मौलिक अधिकार है। सिर्फ सवाल स्टूडेंट ही नहीं पूछेंगे, कोई अपने, कोई व्यक्ति चाहे पढ़ा लिखा हो या अनपढ़ हो, अपने अधिकारों को लेकर वो सवाल पूछ सकता है, चाहे वो सत्ता ही क्यों ना हो, उसको सवाल पूछना चाहिए। अगर वो सवाल नहीं पूछ रहा है तो वो जीवित प्राणी नहीं है, वो डेड है। सत्ता से सवाल पूछिए, अपने घर परिवार समाज से सवाल पूछिए, आपका सवाल पूछने का अधिकार आपके पास है, और अधिकार अगर कोई छीनता है तो वो अधिकार आप छीन लीजिए। अगला सवाल हमारे सामने, हाल ही में निम्न में से कौन सा देश सबसे गरीब से सबसे तेजी से बढ़ते देशों में एक बनने के लिए वर्ल्ड बैंक ने उसकी सराहना की है? मतलब वो देश गरीब देश है लेकिन तेजी से वो आगे बढ़ रहा है, वो देश है हमारा बांग्लादेश। हमारा पड़ोसी देश जो बांग्लादेश है वो काफी तेजी से आगे बढ़ रहा है। और उसने क्या किया, जैसे हमने क्या किया था उन्नीस सौ इक्यावन में पंचवर्षीय योजना शुरू किया था, क्या पंचवर्षीय योजना हमने शुरू किया था, लेकिन बांग्लादेश ने उन्नीस सौ तिहत्तर में पंचवर्षीय योजना शुरू किया और पंचवर्षीय योजना से ये आगे बढ़ते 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 ये अपने आर्थिक स्थिति को अब ठीक कर रहा है, आर्थिक स्थिति को ये अब ठीक कर रहा है। साथ ही साथ ये क्या कर रहा है कि इसका जो व्यापार है, कुल व्यापार है, उसमें 80% जो व्यापार है वो व्यापार ये जो पैसा कमा रहा है वो कमा रहा है रेडीमेड गारमेंट से, रेडीमेड, रेडीमेड गारमेंट से ये पैसा कमा रहा है। और इसका जो पोजीशन है बांग्लादेश का, आप मैप में देखेगा तो इसका पोजीशन जो है बंगाल की खाड़ी के पास जो है, बंगाल की खाड़ी के पास, बंगाल की खाड़ी में जो इसका पोजीशन है, इसका जो स्थिति है वहां पोजीशन है, वो क्या करता है बाकी दुनिया के सब देश से वहां पर पहुंचना आसान है। बहुत सारे देश जैसे अफ्रीका का देश या बहुत सारे देश जो लैंड लॉक्ड है, उस देश में थोड़ा मुश्किल होता है वहां पर कुछ सामान पहुंचाना या वहां से निर्यात करना। लेकिन बांग्लादेश का जो पोजीशन है वो बंगाल के खाड़ी में उसका इतना आइडियल पोजीशन है कि यहां पर ट्रांसपोर्ट का काफी अच्छा सुविधा है, ट्रांसपोर्ट का काफी अच्छा सुविधा है। इस वजह से बांग्लादेश में एक्सपोर्ट इंपोर्ट काफी होता है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट काफी होता है, इस वजह से बांग्लादेश यहां पर आगे बढ़ा, बढ़ रहा है। देखते हैं थोड़ा इसके बारे में, अमेरिका से दुगुनी रफ्तार, बांग्लादेश में बढ़े अल्ट्रा रिच। क्या बढ़े? बांग्लादेश में बढ़े अल्ट्रा रिच, मतलब अमीर लोगों की संख्या बांग्लादेश में बढ़ गई है। तो जैसे देखिए भारत में या अमेरिका में, तो बांग्लादेश में जैसे 2011 में दो, दो सौ ग्यारह लोग वहां अल्ट्रा रिच थे, 2017 में 255 लोग थे। भारत और अमेरिका, मतलब अमेरिका से भी तेजी दुगना रफ्तार से ये यहां पर बढ़ रहा है और मल्टीप्लाई ये कर रहा है बांग्लादेश। तो छोटा सा देश है, जूट, कृषि, आ, मटन या सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करता है, मटन मांस को एक्सपोर्ट करता है, तो इसमें वो बहुत आगे बढ़ रहा है। फिर जो इसको बोलते हैं लेदर इंडस्ट्री, चमड़ा का उद्योग, वो काफी वहां पर ग्रो कर रहा है। तो इस तरीके से बांग्लादेश छोटा सा देश है, लेकिन वो तेजी से आगे बढ़ते जा रहा है। और हम जानते हैं कि जो ग्रामीण बैंक है, ग्रामीण बैंक का जो कॉन्सेप्ट है, उसका जो शुरुआत है, वो शुरुआत वहां के एक अर्थशास्त्री मोहम्मद यूनुस ने की थी 1975 में। उसी वजह से भारत में ग्रामीण जो हमारा बैंकिंग सिस्टम जिसको बोलता है आरआरबी, रूरल रीजनल बैंक्स, उसका जो शुरुआत हुआ था वो कॉन्सेप्ट वहीं से आया था, बांग्लादेश का ये कॉन्सेप्ट था। अगला सवाल, वर्ष 2023 के पद्म पुरस्कारों की घोषणा कर दी गई है। बिल्कुल, इस बार ये अवार्ड कुल कितने लोगों को दिया जा रहा है? देखिए पद्म पुरस्कार जो है वो क्या होता है कि हर वर्ष घोषणा होती है पुरस्कारों की, हर वर्ष घोषणा होती है। देखिए हर वर्ष घोषणा होती है, तो इस वर्ष जो है जो 2023 में दिया गया है वो 106 लोगों को दिया गया, 106 लोगों को, जिसमें पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री दिया गया है। पद्म विभूषण में जो सबसे महान व्यक्ति में आते हैं वो है ओआरएस के, ओआरएस, जो ओआरएस घोल जानते हैं हम लोग, घोल, ओआरएस घोल है ना, तो ओआरएस घोल के जो फाउंडर थे, जिसको बनाए थे, उनका नाम था दिलीप महालनोबिस, दिलीप महालनोबिस। इनको पुरस्कार मिला, मरणोपरांत मिला। और एक बड़े फेमस पॉलिटिशियन है जिनको जानते हैं हम लोग, मुलायम सिंह यादव, मुलायम सिंह यादव, इनको मरणोपरांत पुरस्कार मिला। ऐसे बहुत सारे लोगों को यह पुरस्कार दिया गया है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण कौन कौन है? दिलीप महालनोबिस और मुलायम सिंह यादव यहां पर सबसे फेमस है।
और जो पद्म विभूषण है वो दिया गया है छह लोगों को, भूषण जो है वो नौ लोगों को, और पद्मश्री दिया गया है इक्यानवे लोग, इक्यानवे लोगों को। और एक चीज जानते हैं, इससे जो बड़ा पुरस्कार वो होता है, वो होता है भारत रत्न। भारत रत्न ये पुरस्कार होता है जो हर वर्ष तो नहीं दिया जाता, लेकिन अगर किसी एक वर्ष में दिया गया है या दिया जाता है तो अधिकतम तीन लोगों को मिलता है। क्या मिलता है? अधिकतम ये तीन लोगों को दिया जा सकता है। जैसे देख रहे हैं, भारत रत्न सबसे ऊपर, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। तो सबसे अधिक जो दिया दिया जा सकता है एक साल में, ये जो पुरस्कार है वो मैक्सिमम जो मिल सकता है वो तीन लोगों को। और आखिरी बार ये पुरस्कार दिया गया है 2019 में, जो तीन लोगों को दिया गया वो थे नानाजी देशमुख, प्रणब मुखर्जी और भूपेन हजारिका। इन लोगों को दिया गया था वर्ष 2019 में। और ये इसका शुरुआत कब हुआ था? सारे पद्म पुरस्कारों का शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। तो हमने देखा किनको किनको कैसे कैसे मिला। अब चलते हैं हम अगले सवाल पर। निम्न में से कौन सा भारतीय द्वीप पर केंद्र सरकार इकतालीस हजार करोड़ रुपए के अंतर्राष्ट्रीय ट्रांसशिपमेंट पोर्ट के निर्माण की योजना बना रहा है? देखिए यहां पर क्या हो रहा है, केंद्र सरकार जो है, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है, वो क्या कर रहा है, उस पोर्ट पर एक मतलब इकतालीस हजार करोड़ द्वीप पर, भारतीय द्वीप पर जो है इकतालीस हजार करोड़ रुपया वहां इन्वेस्ट कर रहा है। क्या कर रहा है? इन्वेस्ट कर रहा है, निवेश कर रहा है, निवेश कर रहा है। वो ग्रेट निकोबार है, वहां पर क्या कर रहा है भारत सरकार, इकतालीस हजार करोड़ रुपया का निवेश कर रहा है। वो निवेश क्यों कर रहा है कि हर साल वहां पर हर साल क्या है, सोलह मिलियन शिप जो है वो हर साल यहां पर आएंगी। सोलह मिलियन शिप, सोलह मिलियन मतलब होता है 1.6 करोड़। कितना होता है? 1.6 करोड़। यहां पर कंटेनर उतरेगा, उतना शिप्स आएंगे और उसका मल्टीप्लाई होकर बहुत सारा कंटेनर उतरेगा। इस वजह से उस द्वीप को काफी सेटल किया जा रहा है, काफी मजबूत बनाया जा रहा है कि वहां पर उतना कंटेनर जो आएगा वो रखा भी जा सके। इस वजह से जो सरकार है वो इकतालीस हजार करोड़ रुपया का खर्च कर रही है वहां पर। इसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर का, अंतर्राष्ट्रीय स्तर का ये ट्रांसशिपमेंट पोर्ट के निर्माण की योजना है। ये देख लिया हमने, अब देखते हैं इसका आगे।
ये देख रहे हैं holistic development of Great Nicobar Island, यहीं पर है क्या कि इस पोर्ट को देखिए, ये पूरा पोर्ट का एरिया है, इस पोर्ट को, पूरे पोर्ट को यहां तैयार किया जाएगा कि सोलह one point six crore, one point six crore जो शिप है, शिप कार्गो जो है वो सामान लेके, पूरी दुनिया भर का सामान लेके, एक्सपोर्ट इंपोर्ट वाला सामान जो भी लेके वहां पहुंचिएगा और वहां रखा जाए, तो इस तरीके से उसको इनलार्ज किया जा रहा है और बिल्ड किया जा रहा है कि कोई द्वीप है ना, कि द्वीप समुद्र से ज्यादा ऊंचा नहीं होता, उसको उसका ऊंचाई बढ़ाया जा रहा है। और जो, जो ये पास होता है जहां पर शिप लगते हैं उस एरिया को मजबूत किया जा रहा है। और फिर सुरक्षा दृष्टि से, क्योंकि पूरी दुनिया की नजर वहां पर होगी तो हमको अपना सुरक्षा भी वहां पर करना है, क्योंकि ये भारत के जो मुख्य जगह है वहां से अंडमान दूर है। कौन सा देश स्वेज नहर विशेष आर्थिक क्षेत्र में भारतीय उद्योगों को भूमि आवंटित करने की योजना बना रहा है? देखिए Suez canal, Suez canal, Suez नहर जिसको बोलते हैं, सुएज कैनाल। भारत क्या कर रहा है कि भारत जो है वो मिस्र के साथ, मिस्र जो है जिसको बोलते हैं इजिप्ट, क्या बोलते हैं? इजिप्ट। इजिप्ट ने क्या किया कि अपना कुछ लैंड, अपना कुछ जमीन है वो भारतीय उद्योगों को, किसको दे रहा है? भारतीय उद्योग को अपना कुछ लैंड दे रहा है। वो अगर वहां पर लैंड दे रहा है अपना, तो क्या करेगा, दोनों का, हम दोनों का बिजनेस बढ़ेगा। क्या होगा? बैलेंस, बीओटी बोलते हैं, बैलेंस ऑफ ट्रेड, और या फिर एक्सपोर्ट इंपोर्ट हमारा, एक्सपोर्ट इंपोर्ट हमारा बढ़ेगा, मतलब बिजनेस जो है वो एक्सचेंज होगा, मतलब उनके यहां से सामान बना या हमारे यहां सामान बना, दोनों एक दूसरे को सामान भेज सकेंगे। तो क्या कर रहा है कि विशेष आर्थिक क्षेत्र में, तो इस कैनाल में भारतीय उद्योगों को भूमि आवंटन कर रहा है। कौन? मिस्र कर रहा है भूमि आवंटन, क्योंकि भारत जो अभी भी है, अभी जो है वो दुनिया का सबसे इमर्जिंग इकोनॉमी है, बहुत तेजी से आगे बढ़ता हुआ इकोनॉमी है, और इस इकोनॉमी का पार्ट हर कोई दुनिया में होना चाहता है। अगर वो कोई देश अगर इस इकोनॉमी का पार्ट अभी अगर 10 सालों में नहीं हो पाता है तो वो बाकी दुनिया से पिछड़ जाएगा। देखिए अमेरिका को देखिए, अभी अमेरिका हमारे साथ हमेशा अच्छा रिलेशन बनाने की कोशिश कर रहा है। क्यों कर रहा है कि भारत इमर्जिंग इकोनॉमी है, भारत से सबको पैसा कमाना है और भारत को भी पैसा कमाना है, तो भारत के साथ हर कोई रिलेशन बनाना चाहता है अच्छा। तो इसी वजह से मिस्र ने यहाँ के उद्योगों को अपने यहाँ जगह दिया है, और उद्योग वहां काम करेंगे तो वहां भी नौकरी बनेगा और वहां के लोगों को रोजगार मिलेगा और वहां भी अच्छा पैसा आएगा। देख रहे हैं मिस्र के राष्ट्रपति और भारतीय प्रधानमंत्री, ये कौन है? अब्दुल फतेह अल सीसी, जो वहां के राष्ट्रपति हैं।
किस केंद्रीय मंत्री ने नेशनल लॉजिस्टिक पोर्टल मरीन का हाल ही में उद्घाटन किया? नेशनल लॉजिस्टिक पोर्टल ये होता क्या है, ये है क्या? मरीन, देखिए मरीन मतलब समुद्र है ना, इसका उद्घाटन हाल ही में उद्घाटन किया है। ये किया है सर्बानंद सोनोवाल, जो इसके मंत्री हैं। कौन है? सर्बानंद सोनोवाल, जो पहले असम के भी मुख्यमंत्री थे वो पूर्व में, इन्होंने किया है। इससे होगा क्या, नेशनल लॉजिस्टिक पोर्टल से होगा क्या, ये मान लीजिए कंप्यूटर का आपका फेस है, पहला जो स्क्रीन होम स्क्रीन है, यहां पर आपको सारा सुविधा उपलब्ध होगा कि आप अपना जो कार्गो है, मतलब अपना शिप है, कहां भेजना है, क्या सामान है, उसके उससे जुड़ा हुआ जो जानकारी चाहिए वो आपको यहां मिलेगा। आप सामान भेज सकते हैं या सामान मंगा सकते हैं, ये सारा इंफॉर्मेशन इस पोर्टल के थ्रू होगा। तो उद्घाटन किसने किया है? वो सर्बानंद सोनोवाल ने किया है, जो इसके मंत्री है। देखिए आप यहां पर देखिएगा, <coughs> ministers of port shipping and waterways, कौन है? Minister of ports shipping and waterways Sarbananda Sonowal inaugurates national logistics portal marine. अब देखिए ये है क्या, a single window logistic portal to reduce the logistic cost. मतलब सामान भेजने में जो भी हमारा कॉस्ट ज्यादा गिरता है, महंगा पड़ता है, उसको कम करने के लिए किया गया है ये ये बनाया गया है, एक कंप्यूटर का सिस्टम बनाया गया है। तो ये हमारे देश में बना है। इससे क्या होगा कि जो लोग सामान अपने अपना जो सामान है वो विदेश भेजना चाहते हैं, उनको कम पैसे में, उनको जो है लॉजिस्टिक चार्ज, मतलब ट्रांसपोर्टेशन चार्ज उनको कम लगेगा। अब हमारा अगला सवाल, भारत के पहले स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम भार ओएस ऑपरेटिंग सिस्टम की सफल टेस्टिंग की गई। इसका विकास किसने किया? कि incubated firm Jangd operations private limited Jangd corps द्वारा किया गया। देखिए ये है क्या, हम जानते हैं हम लोग बहुत तरह का मोबाइल प्रीफेस यूज करते हैं, जैसे एंड्रॉयड है ना, एंड्रॉयड ओएस, या इसी किसी तरह का हम लोग क्या करते हैं मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम। जैसे पहले जो नोकिया है वो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम लेके आया था, क्या लेके आया था वो? विंडो का ऑपरेटिंग सिस्टम ओएस लेके आया था, तो वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया। लेकिन भारतीय ने, हम भारतीय ने डिजिटल इंडिया के तहत क्या किया, डिजिटल इंडिया के तहत हम भारतीय ने क्या किया, आत्मनिर्भर बने, आत्मनिर्भर। और आत्मनिर्भर बन के क्या किया हमने, आईआईटी मद्रास ने एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम बना दिया, स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम, मतलब हमारे देश में बना हुआ इंडिजिनस मोबाइल सिस्टम। उससे क्या हुआ, कि हम डिजिटल इंडिया में एक नई क्रांति के रूप में जन्म लिया। और दूसरा, अभी इसका अनुमान लगाया जा रहा है कि ये कि 100 करोड़ लोग, मतलब 100 करोड़ मोबाइल, 100 करोड़ मोबाइल में ये यूज होगा। इसका एक एस्टिमेशन किया गया, ये अनुमान लगाया गया कि 100 करोड़ लोग इसका यूज करेंगे। तो 100 करोड़ लोग यूज करेंगे तो कितना बड़ा ये मास, ये संख्या आपको दिख रहा है। हो सके ये बाहर के देश, दूसरे देश के भी लोग इस ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज करेंगे। तो हम डिजिटल क्रांति में, डिजिटल इंडिया में काफी आगे बढ़ रहे हैं। और किसने किया ये? आईआईटी मद्रास ने किया। किसने किया? आईआईटी मद्रास ने। ये देखिए, दिख रहा होगा आपको, भारत ओएस, भारत ओएस इनेबल्ड, ये दिखा आपको, Indian Institute of Technology Madras, इसने तैयार किया अपना स्वदेशी निर्मित ओएस, जिसको बोलते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम मोबाइल का। हमारा अगला सवाल, केंद्र सरकार ने कहां के चराईदेव मैदान को विश्व धरोहर स्थल के रूप में नामित करने के लिए यूनेस्को को एक प्रस्ताव भेजा था? अब ये पुराना है, ये भेजा था, ये भेजा जा चुका अब तक। तो ये है क्या? ये असम में है। ये क्या है? ये चढ़ाई, चराईदेव मैदान क्या है कि असम में चराईदेव मैदान नाम का एक स्थल है, स्थान है। वहां पर ना तेरहवीं सदी में, तेरहवीं सदी में, तेरहवीं सदी में वहां पर अहोम साम्राज्य था। क्या था? अहोम साम्राज्य था, साम्राज्य था। तो अहोम साम्राज्य के जितने लोग मरते थे, मतलब उस राजवंश के, उनको जो हमारा चराईदेव मैदान है वहां पर जाके उनको जमीन में दफन कर दिया जाता था। और साथ ही साथ दफन के साथ उनका जो भी जरूरत का सामान था या उनका जो अपना सामान था उनके साथ उनको दफन करते थे। उस एरिया को कहा जाता है चराईदेव मैदान। उसी को कहा जा रहा है कि विश्व धरोहर में शामिल करने के लिए न, ये यहां से नॉमिनेट किया गया है। और दूसरा सांस्कृतिक धरोहर जो हमारा नॉर्थ ईस्ट का है, नॉर्थ ईस्ट का, पूर्वोत्तर भारत का जो सांस्कृतिक धरोहर जो है यूनेस्को में अभी तक एक भी नहीं है, इस वजह से इसको भेजा गया। अब दिखाते हैं क्या है ये, देख रहे हैं ये Assam UNESCO team to visit Charaideo Maidam to assess world heritage site. देख रहे हैं ये यही है जहां पर अहोम साम्राज्य के जो राजवंश के राजा महाराजा लोग हुआ करते थे, उनका, उनके शव, उनके शव को उनके जरूरत का सामान के साथ वहां पर दफना दिया जाता था। हमारा अगला सवाल, सुरक्षा बढ़ाने के लिए किस सशस्त्र बल ने ऑप्स अलर्ट अभ्यास शुरू किया? ऑप्स अलर्ट है ना, तो ये भारत और पाकिस्तान सीमा पर, भारत एवं पाकिस्तान सीमा पर, जो कि राजस्थान, खासकर राजस्थान प्लस गुजरात के बॉर्डर पर बीएसएफ ने निगरानी रखने के लिए, निगरानी रखने के लिए, निगरानी रखने के लिए, क्यों निगरानी रखने के लिए? कि आतंकवादी, आतंकी घटना पर, आतंकी घटना पर निगरानी रखने के लिए ये अभ्यास शुरू किया। ये अभ्यास शुरू किया था भारत और पाकिस्तान के बॉर्डर पर, खासकर राजस्थान और गुजरात के क्षेत्र में। वहां पर ही आतंकवादी घटना को रोकने के लिए, वहां से यहां नहीं आ जाए, इन्फिल्ट्रेट नहीं कर दे, इस वजह से इस घटना के लिए ऑपरेशन ऑप्स अलर्ट शुरू किया गया था। देख रहे हैं, border security forces BSF started a special combat exercise, जिसको बोलते हैं ऑप्स अलर्ट। क्या किया गया? ऑप्स अलर्ट इसका नाम दिया गया। अब देखते हैं अगला सवाल हमारा। हमारा अगला सवाल है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एक सौ पैंसठ पशु चिकित्सा एंबुलेंस की शुरुआत की? देखिए, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एक सौ पैंसठ पशु चिकित्सा की शुरुआत कर दी? ये किया है आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने। किसने किया है? ये किया है आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने स्पेशल चिकित्सा एंबुलेंस। जैसे हम लोग बुलाते हैं आ, किसी जो मनु, जो को मानव या ह्यूमन बीइंग बीमार पड़ता है, कैसे एंबुलेंस बुलाते हैं, तुरंत उसको ले जाता है। तो ये जो एक कॉल में पहुंचेगा पशु एंबुलेंस, ये एंबुलेंस क्या करेगा, उनको एक हाइड्रोलिक लिफ्ट होगा, हाइड्रोलिक लिफ्ट के द्वारा उस पशु को उठाएगा और तुरंत ले जाएगा हॉस्पिटल में, वहां से ठीक होकर फिर वो छोड़ देगा। हमारा अगला सवाल, किस राज्य के कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में हाल ही में दुर्लभ नारंगी रंग का चमगादड़ मिला है? देखिए ये जो मिला है वो मिला है छत्तीसगढ़ में। कहां मिला है? ये मिला है छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में मिला है। ये जो है बहुत रेयर किस्म का है, क्या है? दुर्लभ जाति है, दुर्लभ जाति है ये, ये दुर्लभ जाति है। और ये खासकर कहां पाया जाता है? ये खासकर मिलता है बांग्लादेश में, म्यांमार में और चीन तरफ मिलता है, और भारत के ये केरल प्रांत में ये पाया जाता है। और अभी पाया गया है छत्तीसगढ़ के कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान में। अब मिलवाते हैं कैसा है ये चमगादड़। देख रहे हैं ये, ये बैट है, और ये देख रहे हैं कांगेर घाटी national park, Kanger valley national park. हमारा अगला सवाल, खबरों में रही बक्सवाहा खदान किस राज्य में है? देखिए बक्सवाहा खदान, बक्सवाहा खदान में क्या है, बहुत मात्रा में यहां पर हीरा है, डायमंड है, हीरा है। और इसका एस्टिमेट लगाया गया कि ये साठ हजार करोड़ रुपया का है।
कितना है? साठ हजार करोड़ रुपया का ये हीरा है। और वहां उसको हीरा निकालने के लिए लगभग ढाई लाख पेड़, कितना? 2.5 लाख पेड़ का को हटाया जाएगा, को काट दिया जाएगा। इस वजह से क्या किया कि लोग ने इसका विद्रोह करना शुरू कर दिया। और खासकर जब से कोरोना हुआ, हम जानते हैं कि ऑक्सीजन हमारे लिए कितना जरूरी है। अगर ऑक्सीजन नहीं हो तो हीरा लगे हम करेंगे क्या? तो लोगों ने गुहार लगाई और यह मामला पहुंचा, कहां पहुंचा? एनजीटी में, जिसको बोलते हैं ग्रीन नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण। तो इसने फिलहाल इस पर रोक लगा दी है कि यहां पर अभी खदान पर माइन, यहां पर कुछ भी नहीं खोदा जाएगा। देखिए, सेव बक्सवाहा फॉरेस्ट, इसको बचाने का मुहिम चल रहा है, जिसमें यह कहा गया कि इसको नहीं अब खोदा जाएगा, फिलहाल रोक है। अब देखिए आगे क्या होता है। दुनिया के सबसे लंबे रिवर क्रूज का नाम क्या है? जो दुनिया का सबसे लंबा रिवर क्रूज है वो कहां से चल रही है? वाराणसी से, वाराणसी से चल रही है और कहां तक जाएगी? डिब्रूगढ़ तक जाएगी, डिब्रूगढ़ तक ये जाएगी। कितना किलोमीटर तय करेगी ये एमवी गंगा विलास? ये बत्तीस सौ किलोमीटर, बत्तीस सौ किलोमीटर तय करेगी दूरी। और साथ ही साथ ये 50 से इक्यावन दिन लेगी ये पूरा टूर करने में। और एक दिन का खर्चा लगभग पंद्रह, पच्चीस से तीस हजार रुपया एक दिन का खर्चा है। तो ये गंगा नदी होते ये ब्रह्मपुत्रा नदी में जाएगी, गंगा नदी होते, गंगा नदी होते हुए लास्ट में ये ब्रह्मपुत्रा नदी में जाएगी, ब्रह्मपुत्रा नदी। और साथ ही साथ ये क्या है कि छोटे छोटे नदी को मिला के कुल 27 नदी को क्रॉस करेगी, 27 नदी को ये क्रॉस करेगी ये हम एमवी गंगा विलास। ये देख रहे हैं MV Ganga Vilas world longest cruise. अब देखते हैं अगला सवाल हमारा, हमारा जो अगला सवाल है कि भारत का पहला online gaming centre of excellence किस राज्य में स्थापित किया गया? देखिए जो पहला ऑनलाइन गेमिंग सेंटर जो है वो खोला गया है मेघालय में, मेघालय की राजधानी शिलोंग में। क्या खोला गया है? मेघालय की राजधानी शिलोंग में, ये खोला गया है शिलोंग में, शिलोंग में खोला गया है। अब जानते हैं कि ऑनलाइन गेमिंग जो है वो भारत में क्या है कि उस पर 28% जीएसटी लगा दिया गया है। और ये नॉर्थ ईस्ट में ही क्यों खोला गया, ये पूर्वोत्तर में ही क्यों खुला है, इसका कारण क्या है पूर्वोत्तर में खुलने का, कि वहां पर जो वहां के लोगों को भी कनेक्ट करना है इस चीज से कि वहां बहुत सारा फैक्ट्री नहीं है, तो ये टेक्नोलॉजी के थ्रू ही वो लोग कनेक्ट हो, उनको रोजगार मिल सके। अब देखिए यहां पर India first centre of excellence online gaming to be set up in Shillong, Shri Rajeev Chandrasekhar जो इसके मंत्री हैं उन्होंने इसका शुरुआत करा था। अब चलते हैं अगले सवाल पर। हमारा अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा देश अपने पचहत्तरवें गणतंत्रता दिवस पर नेहरू के चित्र वाला डाक टिकट जारी किया? देखिए भारत और श्रीलंका एक लंबा समय से साथ है। हम पौराणिक दृष्टि से भी देखते हैं कि जब भगवान राम मां सीता को लेने श्रीलंका गए थे, लंका गए थे, तो वो रिश्ता उस समय से है। तो आधुनिक युग में भारत ने श्रीलंका के लिए काफी कुछ किया और श्रीलंका ने उसी सम्मान को देते हुए अपने 75वें गणतंत्र दिवस पर क्या किया, श्रीलंका ने जवाहरलाल नेहरू के चित्र वाला डाक टिकट जारी किया। देख रहे हैं, एक तरफ श्रीलंका के वर्तमान के और एक तरफ हमारे पहले प्रधानमंत्री। निम्न में से कौन सा देश मिशेल सेंटेलिया ने मिरर टाइपिंग किताबें बनाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? देखिए कौन है ये, मिशेल सेंटेलिया। इन्होंने क्या किया, ये इटली के हैं, इन्होंने क्या किया, इक्यासी किताब को, इक्यासी किताब को, इक्यासी किताब को इन्होंने लिखा और मिरर इमेज, मतलब अगर किताब को मिरर के सामने रखेंगे, लिखा इन्होंने उल्टा, लेकिन किताब को मिरर के सामने रखेंगे तो वो सीधा दिखेगा। अब दिखाते हैं ये किताब आपको, ये देख रहे हैं किताब। अब इस किताब को मिरर के सामने रखेंगे तो ये सीधा दिखेगा, लेकिन मिरर इमेज से इन्होंने काफी किताब को लिख दिया। काफी बड़ा ये अचरज वाला काम है, बहुत हैरत अंगेज काम है ये। अगला सवाल हमारा, यूरोप का सबसे दुर्लभ पृथ्वी तत्व रेयर अर्थ एलिमेंट ज्ञात भंडार निम्न में से किस देश में पाया गया? देखिए सबसे बड़ा जो भंडार है वो पाया गया है स्वीडन में। जो रेयर अर्थ एलिमेंट है, रेयर अर्थ एलिमेंट है, ये पाया गया स्वीडन में। अब इससे क्या हुआ, स्वीडन में पाने से क्या हुआ कि जो हम चीन से, जो यूरोप क्या करता था, चीन से इसको मंगाता था, उसका इस पर अब जरूरत नहीं है चीन से मंगाने का, ये आत्मनिर्भर हो गया इस मामले में, जिसको बोलते हैं रेयर अर्थ एलिमेंट्स के मामले में। ये देख रहे हैं रेयर अर्थ एलिमेंट के मामले में हम अब वो जो है यूरोप है अब निर्भर हो गया, इसको जरूरत नहीं चीन से मंगाने का। निम्न में से किस देश ने 2030 तक सेना को आधा करने की योजना बनाई है? हम जान रहे हैं कि 2-3 साल से श्रीलंका का हालत बहुत बुरा है। श्रीलंका का जो है वो आर्थिक स्थिति जो है, आर्थिक स्थिति जो है श्रीलंका की बहुत खराब है। इस खराब स्थिति की वजह से क्या किया श्रीलंका ने, अपना जो सारा खर्चा है वो अभी श्रीलंका के सेना के पास 2 लाख सैनिक है, इसको 2030 तक वो 1 लाख करेगा, 1 लाख करेगा। और साथ ही साथ ये क्या करेगा कि जो सारा पैसा बचेगा वो करेगा खर्च शिक्षा पर और साथ ही साथ स्वास्थ्य पर, क्योंकि उसके, उस, उस देश की जो स्थिति है, आर्थिक स्थिति बहुत अभी खराब है। ये देख रहे हैं श्रीलंका का।
टाटा पावर हाउसिंग सोसाइटी के लिए भारत का पहला सोलर प्लांट किस शहर में स्थापित किया गया? देखिए टाटा पावर ने क्या किया, ये स्थापित किया मुंबई में। हाउसिंग सोसाइटी के लिए पहला, भारत का पहला सोलर प्लांट, भारत का पहला सोलर प्लांट किसी सोसाइटी के लिए, हाउसिंग सोसाइटी के लिए ये किया गया मुंबई में। ये देख रहे हैं। अगला सवाल हमारा, निम्न में से किस देश की सरकार ने 2023-30 तक सेवानिवृत्ति की उम्र बढ़ाकर बासठ से बढ़ाकर चौसठ कर देगी? देखिए जो यूरोप का देश फ्रांस है वो क्या कर रहा है, वहां भी थोड़ा सा आर्थिक सही से नहीं है और वहां पर पेंशन को लेकर मांग, पेंशन को लेकर, पेंशन का जो मांग है वो काफी वहां पर डिमांड हो गया है। और दूसरा, दूसरा और वहां पर क्या है कि पेंशन को मांग, वहां लोग इसका डिमांड करने से लगे। और दूसरा कि अगर चौसठ साल तक लोग नौकरी करेंगे तो फिर नए लोगों का जो बहाली है उसमें लेट हो जाएगा। इस वजह से फ्रांस देश में ये बहुत ज्यादा विद्रोह फैल गया है। ये देख रहे हैं कि चौसठ साल का जो मांग उठ रहा है तो ये मांग वहां पर किया जा रहा है। तो आपने देखा कि Current affairs के क्वेश्चंस को कैसे पिक्टोरियल फॉर्म में पढ़ाया जाता है और आपके दिमाग पर इसका छाप रह जाता है। तो मिलते हैं हम फिर दूसरे, अ, कल वीडियो में, अगले वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए थैंक यू। और दूसरा, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।